नमस्कार दोस्तों, और क्या हाल है, कैसा चल रहा है सब? तो आज मैं थोड़ा medicalexamination के बारे में बात करूंगा, जो डिपार्टमेंट में आप सबका ज्वाइनिंग हो, होगा और जो अभी एस्पिरेंट्स है उनके लिए भी यूज़फुल है काफ़ी, ताकि वो अपने प्रिपरेशन के दौरान अपने फिटनेस में भी ध्यान दें और ठीक अपने अपने एक्सरसाइज वगैरह डेली करे, बढ़िया से मेंटेन करे। और जिनका भी ज्वाइनिंग होने वाला है उनके लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है एडवांस में जानने के लिए कि क्या-क्या एक्चुअली प्रोसेस है। और देखिए, हर एक डिपार्टमेंट का, इंडिविजुअल डिपार्टमेंट का थोड़ा अलग-अलग उनका होता है, लेकिन बेसिकली जो नॉर्मल जो रूल है, मैं यहाँ पे DoPT प्रॉपर जो ऑर्डर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उस ऑर्डर के हिसाब से मैं बात करूँगा। और DoPT order number, circular number मैं सब कुछ शेयर कर दूँगा अपने डिस्क्रिप्शन में, आप उसको अच्छे से नोट करके रखना, क्योंकि अगर कुछ प्रॉब्लम हो या कुछ आपको लगे कि इस ऑर्डर के हिसाब से जो सही बैठ नहीं बैठ रहा है, तो उस टाइम में आप अपना रिप्रेजेंटेशन दे सकते हो एंड इन that case आप uh, इस ऑर्डर को रेफ़र कर सकते हो। इस ऑर्डर, ये ऑर्डर नंबर डाल के आप गूगल मारोगे तो आपको गूगल में पूरा आपका DoPT का ऑर्डर मिल जाएगा। तो this order basically details all the necessary examinations uh, that are to be made for uh, medically approving uh, a candidate, as can qualified candidate who is going to join the service. तो ये आपका एक uh, जो है ग्रीन सिग्नल एक मिल जाता है जैसे ही you are declared fit for service. और uh, आपके साथ तीन चीज़ हो सकता है। एक हो सकता है कि you are declared fit for service, तो तुरंत you will get joining. Secondly एक हो सकता है you you might be declared unfit for service. मैं प्रे करता हूँ कि ये सिचुएशन किसी के साथ ना हो, but in that case you will not be considered for service, for joining the service. और तीसरा एक जो स्टेटस मिलता है वो है temporarily unfit for service. Temporarily unfit means एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद as per the medical authority और medical status might change after a particular time. तो that particular time will be solely, it depends solely on the discretion of the medical board, the medical authority, competent authority, जिस हॉस्पिटल में आपका चेकअप हो रहा है। तो the time may be six months, the time may be one year. Actually it also depends on the department how much it will be able to give you time. But इस रूल के हिसाब से medical अथॉरिटी डिसाइड करेगा कि कितने टाइम के लिए आप जो है वेट कर सकते हो और अपने आप को आप फिजिकली मेडिकली आप अपने आप को मॉडिफाई कर सकते हो। तो इन that case यहाँ पे एक uh, दूसरा और एक क्लॉज है uh, जो आपको टू मंथ्स का सैलरी आपको मिल सकता है without producing your medical certificate.
लेकिन after that if you are not declared medically fit और you have some issues with your health तो यू विल बी टर्मिनेटेड. तो बात करता हूँ मैं डिटेल्स में आता हूँ। The name of the order is basically medical appointment, medical examination on first appointment. ये आपको यहाँ पे बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है वो आपको पहले दिया हुआ है, तो मैं आपको एक एक करके सारा पॉइंट्स में बताऊंगा। टोटल ट्वेंटी नाइन पेजेस का एक पीडीएफ है। I will give you link in the description box, you may download it and you can read the PDF yourself. तो कोई भी सरकारी नौकरी में anything and everything under the sun, जो भी गवर्नमेंट सर्विस है उसमें ज्वाइन करने से पहले you are suppose to submit a medical certificate duly approved by a competent medical authority. Competent medical authority means आपका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल या जो आपका सेंट्रल हॉस्पिटल, जहाँ पे भी आपको बताया जाएगा डिपार्टमेंट के द्वारा, तो वहाँ पे जो सीएमओ है वहाँ पे एक बोर्ड कंस्टिट्यूट होगा, बोर्ड ऑफ medical ऑफिसर्स रहेंगे, उसमें आपका ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट होगा, कार्डियोलॉजिस्ट होगा, और एनाटॉमी आपका पूरा देखा जाएगा, चेक किया जाएगा, मतलब जो जो इश्यूज होना चाहिए वो सबका एक स्पेशलिस्ट रहेंगे, तो वो अपना अपना रिमार्क्स जो है उस सर्टिफिकेट में लिखेंगे और उस हिसाब से बोर्ड आपको डिक्लेयर करेगा फिट या अनफिट, और वो that would be cross sign by CMO. Not only for regular employment, this is also true for contractual appointments also. हमारे ऑफिस में हाल ही में कॉन्ट्रैक्चुअल अपॉइंटमेंट हुआ, वहाँ पे uh, उनको भी एक प्रॉपर रजिस्टर्ड गवर्नमेंट रजिस्टर्ड हॉस्पिटल या डॉक्टर के डॉक्टर से फिज़िकल फिटनेस और मेंटल फिटनेस का सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करना पड़ा। तो कोई भी सर्विस जिसमें जो पेंशनेबल है, जिसमें फैमिली पेंशन का प्रॉपर सिस्टम है, तो वैसा कोई भी सर्विस में अगर आप ज्वाइन करने जाओगे तो गवर्नमेंट का रूल है, गवर्नमेंट पूरा जांच पड़ताल करके उसके बाद ही आपको ज्वाइनिंग प्रोवाइड करेगा। इवन अगर कोई staff who is already working, already serving in any ministry और डिपार्टमेंट और सबॉर्डिनेट ऑफिस, तो when he will be promoted और in case of his promotion, उनको भी एक medical सर्टिफिकेट सबमिट करना पड़ता है, प्रोड्यूस करना पड़ता है, जहाँ पे he will be declared medically and mentally fit for service, physically and mentally fit for service. तो अगर प्रमोशन हो जाता है और that particular employee fails to produce medically fit certificate, तो ही और शी गेट्स डिमोटेड, उनका डिमोशन हो जाता है और वापस जो है पुरानी वाली सैलरी या पे स्केल में वो पुराने वाले पोस्ट में उनको भेजा जाता है। तो वो चैलेंज कर सकते हैं। डिपेंड करता है वही कि मेडिकल स्टेटस क्या है, टेम्पोररीली अनफिट है या सिर्फ अनफिट है। सिर्फ अनफिट जो होंगे उनका थोड़ा मुश्किल है, और टेम्पोररीली अनफिट जो होंगे वहाँ पे एक specific time is mentioned generally, तो you have to be fit, you have to acquire that kind of fitness within that particular time which is specified by proper authority, medical authority. तो आपका जो मेडिकल सर्टिफिकेट होता है ज्वाइन करने के बाद आपका जो first salary, when you draw your first salary, तो उसके साथ आपका मेडि-, मेडिकल सर्टिफिकेट प्रॉपरली अटैच करके uh, भेजना पड़ता है। आपका जो पे एंड अकाउंट ऑफिस है पाओ, वहाँ पे भेजते हैं आपका ऑफिस का DDO, drawing and disbursal officer. तो that certificate is actually scrutinized and checked by comptroller and auditor general of India, CAG. तो कोई भी किसी भी टाइप का uh, जो फॉर्जरी आप उस सर्टिफिकेट में नहीं कर सकते। अगर आप बाद में कोई इश्यूज़ या आ, आ, कोई डिफ़िकल्टीज फेस नहीं करना चाहते हो तो ये सब चीज़ में आप बिल्कुल आ, कोशिश मत करो, अपना दिमाग मत लगाओ, और आ, जो भी ओरिजिनल जेन्युइन सर्टिफिकेट है वो देख के ही पता चल जाता है। तो that certificate is checked by CAG, नहीं तो बाद में कोई ऑडिट अगर कोई फेक सर्टिफिकेट पकड़ता है तो that person will have to pay back all the salaries of the months he has worked in that particular department. तो आप समझ सकते हो बहुत ज़्यादा uh, मुश्किल वाला, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है, और इसमें सर्विस uh, बिल्कुल ख़राब हो जाता है और बियॉन्ड रिपेयर हो जाता है। तो I think honesty is the best policy in this kind of situations और in all situations throughout your service आपको ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए। और apart from the usual medical examination जो आपका हॉस्पिटल में uh, होता है जनरली सरकारी अस्पताल में, या जहाँ पे भी आपका डिपार्टमेंट जहाँ जाने के लिए बोलेगा। मेरा जैसे medicalexamination मेरा हुआ था सफदरजंग हॉस्पिटल, आपको पता ही होगा, न्यू दिल्ली में एम्स के बिल्कुल अपोजिट में। तो मतलब मेरा एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड एक्सपीरियंस है, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट था आ, मेरा एग्ज़ामिनेशन, क्योंकि काफ़ी थॉरोली चेक किया गया था सब कुछ। और जैसे सफदरजंग आपको जो लोग गए हो उनको पता है, और हम लोग, मैं पहली बार गया था, मैं और मेरे साथ और एक दोस्त था, वो साउथ का था, तो हम दोनों को काफ़ी ज़्यादा जो है अंदर खो खो जाते थे, इतना बड़ा हॉस्पिटल है और बिल्कुल बोर्ड ढूंढ पाना, फिर वहाँ पे जाके सब कुछ करवाना, और डायबिटीज़ वगैरह का सब कुछ टेस्ट होता था, ब्लड टेस्ट लेना, टाइम से टाइमली खाना, पीपी फास्टिंग के लिए, और उसके बाद खा के फिर पीपी देना। तो things were bit difficult back at that time, और uh, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ा मुझे, uh, लेकिन ultimately everything came to a good result और सब कुछ पॉजिटिव था। तो ठीक है, जो जिसका एंड अच्छा होता है all is well when the end is well तो like that only but apart from that medical examination candidates are suppose to declare give a declaration also तो डिक्लेरेशन में आपको जो है एक स्टेटमेंट uh, देना पड़ता है। वहाँ पे uh, आपको बताना पड़ता है कि वेदर uh, आपको कभी स्मॉल पॉक्स या इंटरमिटेंट और any other kind of fever हुआ है या uh, जो है ग्लैंड्स uh, का enlargement splitting spitting of blood थूक के साथ uh, खून का निकलना एज़मा होना और हार्ट डिजीज़ लंग डिजीज़ आपका कभी न्यूमोनिया हुआ है या आपका जो है फेंट फेंट कभी आप हो जाते हो, बेहोश हो जाना टाइम टाइम से, जिनका जैसे नर्वस ब्रेकडाउन होता है या नर्व का इश्यूज़ रहता है, वो कभी भी मुँह से उनका जैसे फ्यूम्स निकल, निकलने लगता है और वो बिल्कुल बेहोश होकर गिर जाते हैं कहीं भी। तो उस टाइप का कोई अगर आपके साथ इश्यूज़ हुआ है कभी भी आपके लाइफ में और इफ़ आपको अपेंडिसाइटिस हुआ है या उसका ऑपरेशन हुआ है, उसका डिक्लेरेशन एक आपको देना पड़ता है। और दूसरा पॉइंट जो डिक्लेरेशन में देना पड़ता है कैंडिडेट्स को वो है कोई अगर आपका एक्सीडेंट हुआ है या कोई डिजीज़ हुआ है जिसमें बेड में आपको बेड रेस्ट लेना पड़ा है for a particular period of time और कोई सर्जिकल ट्रीटमेंट जो भी रिसेंटली हुआ है, वो सब आपको देना पड़ेगा इसमें। और आपका अगर लास्ट कब वैक्सीनेशन हुआ है, कोई आपका नियर रिलेटिव्स किसी को एज़मा है या गाउट है या फिट्स, एपिलेप्सी, इंसैनिटी पागलपन, ऐसा कुछ अगर बीमारी है तो वो भी बताना है। और आपका अगर कोई नर्वस ब्रेकडाउन हुआ है रिसेंटली ओवर वर्क की वजह से और कोई और रीज़न की वजह से, वो आपको यहाँ मेंशन करना है। और अगर पहले आपका कभी भी Medical Examination हुआ है जहाँ पे गवर्नमेंट सर्विस के लिए जहाँ पे आपको फिट डिक्लेयर किया हुआ है बाय एनी medical ऑफिसर और medical board within the last three years, वो आपको मेंशन करना है। और एक पॉइंट रहता है उसमें फादर, मदर, सिस्टर, ब्रदर, इनका एज अभी कितना है और इनका हेल्थ कैसा है, और अगर इनमें से किसी का डेथ हुआ है तो रीज़न क्या था डेथ का, सब कुछ मेंशन करके वहाँ पे आपको साइन करना होता है और उसको अटेस्टेड करता है medical ऑफिसर, जहाँ पे आपका बोर्ड बनता है और जो आपका पूरा चेक करता है, तो उनका जो ऑफिसर होता है, हेड होता है, वो वहाँ पे साइन करेंगे। तो अगर उसमें वो इन्फॉर्मेशन में बाद में कोई मिस्टेक या कोई जानबूझ के आप fake information, false information submit करते हो या प्रोवाइड करते हो उनको, तो बाद में वो पता चलने से आपका जो है नौकरी ख़राब हो सकता है, ख़त्म हो सकता है, रिटायरमेंट बेनिफिट्स आपको शायद नहीं मिल पाएगा, फाइनेंशियल लॉस के साथ साथ आपका जॉब लॉस भी हो सकता है। तो इसलिए बहुत केयरफुल तरीके से ध्यान दे के उसको जो है आप फिलअप कीजिए।
अगर आपका जो medical सर्टिफिकेट है तो उसमें अगर आपको अनफिट बोला गया है, वैसे ये बहुत ज़्यादा सीक्रेटिव इन नेचर होता है, कॉन्फिडेंशियल होता है और इसको विद इन क्लोज्ड एनवेलप आपका ऑफिस में फॉरवर्ड किया जाता है। मतलब बट उसके बाद जब पता चलता है कि आपको जो है अनफिट डिक्लेयर किया गया है, अगर ऐसा होता है तो आप वापस से अपील कर सकते हो। इन दैट केस आपको अपील करना पड़ेगा मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ को रेफ़र करके और वहाँ पे आपको फिर से जो है अपना आपके पास जो भी एविडेंस है कि आप आप उस सर्टिफिकेट को क्यों बता रहे हो कि इनएक्यूरेट है, फॉल्स है, तो उसका एविडेंस आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। अगर आपको फिर से री अपील करना है तो विद इन वन मंथ आपको करना पड़ेगा। जब आपको अनफिट डिक्लेयर किया जा रहा है उसके एक महीने के अंदर आपको फिर से अपील करना पड़ेगा। और फीमेल कैंडिडेट्स के फीमेल कैंडिडेट्स में अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी रहती है तो उनके लिए रूल थोड़ा अलग है। ट्वेल्व वीक्स और उससे ज़्यादा प्रेगनेंसी अगर होती है तो इन दैट केस उनको टेम्पोररीली अनफिट डिक्लेयर किया जाता है और डिलीवरी के बाद उनका री एग्ज़ामिनेशन किया जाता है for procuring the fitness certificate. और डिलीवरी के बाद सिक्स वीक्स टाइम दिया जाता है रिक्यूपरेट करने के लिए और उसके बाद आ, आ, उनका जो है आ, फिर से medicalexamination किया जाता है। यहाँ पे टीबी, लेप्रोसी ये सब बीमारी का अलग से गाइडलाइन दिया हुआ है इस ऑर्डर में, आप चेक कर सकते हो। कुछ केसेस में आपका medicalexamination नहीं होगा, वो कुछ कंडीशंस है। अगर एक साल के एक साल पहले ही आपने कोई सरकारी नौकरी में ज्वाइन किया था और उसमें आपका जो है medicalexamination हुआ था और आप फिर डिक्लेयर किए गए थे तो इन दैट केस आपका medicalexamination नहीं होगा। और एज़ फार एज क्या क्या टेस्ट आपका होगा दैट इज़ कंसर्न, तो उसमें पर्टिकुलर uh, कुछ गवर्नमेंट गाइडलाइंस कुछ है नहीं। uh, बहुत बेसिक नॉन गजेटेड पोस्ट में रिक्रूटमेंट के लिए बेसिक सा जो medical चेकअप किया जाएगा uh, वही यहाँ पे दिया हुआ है। और आँखों का uh, बोला गया है कि uh, आपका ऑक्यूलर फिटनेस जो चेक किया जाएगा तो उसका आ, कितना पावर मैक्सिमम अलाउ होगा वैसा कुछ सिस्टम नहीं है। आप चश्मा पहन के अगर आप ठीक ठाक देख पा रहे हो तो दैट इज़ एनफ। और बाकी कलर ब्लाइंडनेस का एक आपका लिस्ट आता है जिसमें एसएससी में आपको मिल जाएगा कौन सा कौन सा डिपार्टमेंट कलर ब्लाइंडनेस को ओके करके रखा है, कौन सा कौन सा डिपार्टमेंट कलर ब्लाइंडनेस को अलाउ नहीं करता है, वहाँ पे दिया रहता है। अपार्ट फ्रॉम दैट कुछ डिपार्टमेंट ऐसा भी है होम या डिफेंस में जहाँ पे दिया हुआ है कि colour blindness is allowed but एक्चुअली रिक्रूटमेंट होने के बाद medical के टाइम में वो लोग उसमें जो है इशू क्रिएट कर सकते हैं। सो, तो इन दैट केस थोड़ा बहुत आपको आ, शायद लिखा पढ़ी करना पड़े या रिप्रेजेंटेशन देना पड़े उसका रेफरेंस लेके। तो अगर आप if you are colour blind आप जो लिस्ट दिया हुआ है एसएससी में उसका प्रॉपर प्रिंट आउट लेके रखिए। क्योंकि अगर कोई इशू होता है ज्वाइनिंग के टाइम में, क्योंकि जब जब medical होगा वहाँ पे जो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट रहेंगे डॉक्टर, वो आपको चेक करके वो चीज़ वो लिखेंगे सर्टिफिकेट में that you are colour blind. उनके पास एक किताब होता है, वहाँ पे कलर में नंबर्स वगैरह लिखा रहता है विद इन अदर कलर्स। तो इवन uh, हम नॉन कलर ब्लाइंड जो जैसे मैं मेरे लिए वो भी पढ़ना डिफ़िकल्ट हो गया था, uh, लेकिन या समहाउ मतलब ठीक ठाक मैनेज हो ही जाता है। तो अगर उसमें कोई इशू आता है मतलब यू आर कलर ब्लाइंड, तो वो चीज़ उसमें मेंशन किया रहेगा, तो वो लेके शायद फिटनेस का कोई इशू हो सकता है। तो इन दैट केस थोड़ा बहुत जो है आपको अथॉरिटी को बताना पड़ेगा और अगर ज़रूरत पड़े तो आपको रिप्रेजेंटेशन देना पड़ेगा। तो दिल्ली से जो लोग हैं उनका most probably medical examination Safdarjung hospital में ही होगा, और जो दूसरे स्टेट से है तो उनका स्टेट जो हॉस्पिटल है, स्टेट जनरल हॉस्पिटल, वहाँ से होगा। और बाकी जो जो चीज़ टेस्ट होता है वो मैं शॉर्ट में आपको बता देता हूँ। आपका हाइट वेट का मेजरमेंट होता है, हाइट और वेट का एक रेशियो होता है, वो रेशियो मेंटेन होने से बढ़िया है, ठीक है। और आई डोंट थिंक कि वो रेशियो ना मेंटेन होने से किसी को अनफिट या कुछ किया जाता है। stenographer का पोस्ट में उतना शायद रेस्ट्रिक्शन उतना नहीं होता है। तो एक ये गया। दूसरा जो है आपका यूरिन चेक होता है, यूरिन टेस्ट होता है, यूरिन सैंपल आपको देना पड़ेगा। थर्डली आपका चेस्ट एक्सरे होता है, उसमें कोई एबनॉर्मेलिटी या कुछ अगर है या नहीं वो चेक करते हैं। तो चेस्ट एक्सरे में आपका हार्ट और लंग्स चेक किया जाता है, नॉर्मल है या नहीं। और अगर लंग्स या हार्ट का कोई इशू अगर नोटिस करते हैं वहाँ पे डॉक्टर, तो वो चीज़ वो सर्टिफिकेट में मेंशन करेंगे। और ही he and he और she will state clearly कि whether the issue which you have that will hamper the service और your duty in any way, तो वो भी वहाँ पे मेंशन किया जाएगा। अच्छा, आपका कोई कम्युनिकेबल डिजीज़ है या नहीं ये भी चेक किया जाएगा। आपका वैक्सीनेशन मार्क्स देखा जाएगा, उसके लिए पूरा जो है you have to go shirtless, okay, full cloth off. हम लोगों का तो ऐसे पूरा चेक हुआ था। कोई स्किन डिजीज़ है या नहीं ये भी देखा जाएगा, आपको शायद वर्बली पूछ भी सकते हैं। और आपका जो हाथ पैर है उसका जॉइंट ठीक से काम कर रहा है या नहीं, फुल फ्री है या नहीं, और उसमें कोई डिफॉर्मिटी नहीं है, है या नहीं, तो ये सब चीज़ चेक किया जाएगा। अगर आपका हियरिंग भी चेक किया जाएगा। अगर कोई कैंडिडेट हियरिंग एड यूज़ करते हैं तो उनको अनफिट नहीं डिक्लेयर किया जाएगा, एक्सेप्ट दो टाइप का सर्विस है, रेलवे सर्विस और मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस MES, ये दो डिपार्टमेंट में उनको भी अनफिट कर दिया जाएगा।
तो बहुत सारा एक्सेप्शन है होम मिनिस्ट्री और डिफेंस मिनिस्ट्री में। डिपार्टमेंट सिलेक्ट करने से पहले बहुत अच्छे से केयरफुली सोच के, अच्छे से इंफॉर्मेशन लेके तब भी आपको सिलेक्ट करना है। दांत देखा जाता है, टीथ, दांत दिखाना पड़ेगा लिटरली, और चेस्ट एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन चेक करेंगे वो, और कोई एब्डोमिनल डिजीज़ है या नहीं वो भी देखा जाएगा, कोई आपका रप्चर है या नहीं, और हाइड्रोसिल, वेरियोसिल और वेरिकोज वेन्स और पाइल्स वो भी चेक किया जाएगा। अगर आपको ये इन सब इन सब में कुछ भी है तो आपको जो है ऑपरेशन करवाना पड़ेगा। अच्छा, बीपी चेक किया जाएगा, ब्लड प्रेशर चेक होता है, शुगर डायबिटीज़ चेक होगा फास्टिंग में भी और पीपी में भी। तो पहले आपको फास्टिंग देना पड़ेगा, उसके बाद खाने के जितना टाइम बोलेंगे उस टाइम के अंदर आपको पीपी के लिए भी ब्लड देना पड़ेगा। अच्छा, और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि मैं खुद यूज़ करता हूँ, अगर आप में से कोई कॉन्टैक्ट लेंस यूज़ करते हो तो Medicalexamination के टाइम में आप उसको मत यूज़ कीजिए क्योंकि वो अलाउड नहीं होता है। Medicalexamination में वो आपको आपका आँख चेक करेंगे, वहाँ आपको चश्मा पहन के ही आ, जाना पड़ेगा। कॉन्टैक्ट लेंस आप बाद में कभी भी यूज़ करते हो कोई दिक्कत नहीं, को यूज़ कर सकते हो, लेकिन Medicalexamination के टाइम में डॉक्टर्स प्रेफर स्पेक्टाकल। तो गाइज़ जो भी चेक होता है यही होता है, इससे आगे इससे ज़्यादा कुछ चेक नहीं होता है। इनफैक्ट इससे कम ही चेक होगा। और एक्चुअली मैंने जितना सारा टेस्ट बोला है इस इसका आधा भी नहीं हो सकता। It depends completely on where you are undergoing the test. आपका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल या जहाँ भी आप कर रहे हो तो मतलब वहाँ कैसे होता है medical process, some steps can be changed on the discretion of the medical authority. तो बाकी इसमें देखिए टेंशन लेने का कुछ नहीं है, घबराइए मत बिल्कुल। और वहाँ पे जब आपका चेकिंग होगा तब तो घबराना बिल्कुल भी नहीं अलाउड है, क्योंकि आप घबराओगे टेंशन करोगे तो तुरंत जो है आपका बीपी बढ़ता रहेगा, ठीक है। तो चलिए गाइस आज के लिए इतना ही, और आ, बाकी मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से लाऊंगा और कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो। और आप जो है अपना ध्यान रखिए, अपना तबीयत का ध्यान रखिए और फिज़िकली फ़िट रहिए, और कोई टेंशन लेने वाली कुछ बात है नहीं। अगर आ, कुछ इशू होता भी है तो वो कुछ महीना टाइम भी दिया जाता है तो सॉर्ट आउट हो जाता है, ज़्यादा कोई स्ट्रेस लेने का बात कुछ है नहीं, ठीक है। चलिए बाय।